एक दौर था जब इनसान को रोटी, कपड़ा और मकान नाम की टेंशन्स हुआ करती थी उसके बाद अगर कोई टेंशन थी तो वो थी बच्चों की शादि वक्त के साथ संसाधन बढ़े, लोगों की इक्षाए बढ़े इन्ही एक्षाओं को पूरा करने के लिए काम की खोज बढ़ी और काम बढ़ा तो टेंशन बढ़ी आज जिसे देखो वो यही कहता सुनाई देता है कि यार लाइफ में बहुत टेंशन है वैसे यह टेंशन शब्द काम की वज़े से सिर्फ बढ़े ही नहीं बोलते बलकि युवा बर्ग और टीनेजर्स भी आज कल चिंताओं में घिरी रहते हैं और यही चिंता यही टेंशन कही आत्महत्याओं का कारण बनती है और इसी बात से चिंते थोकर मद्रदेश सरकार ने एक ऐसा एक्षन प्लान तयार करने के बारे में सोचा है जो लोगों को मौत के गले लगाने से रोकेगा आईए जानते हैं कि क्या है यह एक एक एक्षन ब्लान स्वागत है आपका 7i News में मैं हूँ अशाल प्रदेश में बढ़ रहे आत्महत्याओं के मामले सरकार की चिंता को बढ़ा रहे हैं और इसी चिंता के चलते अब सरकार एक ऐसा एक्षन प्लान तयार करेगी जिसके जरिये उन वजहों को जानने की कोशिश की जाएगी जिनके चलते लोग मौत को गले लगाने पर मजबूर हो रहे हैं सरकार के इस फैसले के पीछे का कारण है आनन्द संस्थान द्वारा किया गया एक सर्वे जिसकी रिपोर्ट जब सामने आई तो बेहत ही चौकाने वाले आकडों से परदा उठा इस सर्वे में जिला स्तर से 5 साल का डेटा कलेट किया गया ये डेटा जो खुलासा करता है कि प्रदेश में आत्महत्याओं का दर देश की ओसत दर से भी ज्यादा है सुसाइड रेट जो की राश्ट्री स्तर पर 10 प्रतिशत है लेकिन मध्यप्रदेश में इसकी दर 13 प्रतिशत से भी ज्यादा है पूरे देश में आत्महत्याओं के मामले में मद्रिप्रदेश 14 नंबर पर आता है इस सर्वे ने एक और बड़ा खुलासा किया है जिसके बारे में आपको जानकर हैरानी होगी सर्वे के मताबिक महिलाओं की अपेक्षा पूरुष ज्यादा आत्महत्या करते है महिलाओं द्वारा की गई आत्महत्या की दर 40 प्रतिशत है वहीं पूर्षो द्वारा की गई आत्महत्या की दर है 60 प्रतिशत इस सर्वे के बाद जो आकड़ी सामने आए हैं वो बेहदी दुखद और चौकाने वाले हैं ये तो आत्महत्याओं के आकड़े थे, लेकिन इस सर्वे के बाद एक और एनालिसिस की गई जिसके सामने आया कि अनपड से लेकर पढ़े लिखे प्रोफेशनल लोग तक ऐसे आत्मघाती कदम उठाते हैं। अगर आत्महत्या की कारणों का पता किया जाए तो 26 प्रतिशत लोग पारिवारिक परिशानियों की कारण आत्महत्या करते हैं। 19 प्रतिशत लोग ये कदम उठाते हैं बीमारी से तंगा कर। 11 प्रतिशत लोगों द्वारा की गई आत्महत्या का कारण सामने आया है वैवाहिक जगडे 6 प्रतिशत लोग बिरोजगारी से परिशान होकर ये आत्मघाती कदम उठा लेते हैं 5 प्रतिशत लोगों की नशे की हालत उन्हें ये कदम उठाने पर मजबूर करते हैं प्रेम संबंड 3 प्रतिशत लोगों द्वारा की गई आत्महत्या का कारण है 3 प्रतिशत लोग खुदखुशी कर लेते हैं संपत्य विवाद के चलते 2 प्रतिशत लोग फेल होने की वज़े से या फेल हो जाने के दर से जान देतेते हैं और 16 प्रतिशत अन्यकारण सामने आया है इन सब में सबसे ज़्यादा आत्महत्याय करने वाली हैं ग्रहनिया 26 प्रतिशत ग्रहनियों की आत्महत्याय का मामला इस पूरे सर्वे में सामने आया है शिक्षा के आधार पर अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा आत्महत्याय करने वाले वो लोग है जो अनपड़ हैं या फिर पांचवी तक पड़े हुए हैं वहीं ग्रेजवेट्स द्वारा की गई आत्महत्याओं क्या प्रतिशत सबसे कम हैं इन बेहदी गंभी राकणों ने मद्रिपडेश सरकार की नीन उड़ा दी और इसी लिए आत्महत्या के कारण को दूर करने के लिए अलग-अलग विभागों के जिम्मदारी तै की जा रही है आनंद संस्थान समन्वय का पूरा काम करेगा इसके साथ ही संस्थान जगह-जगह वॉलंटियर्स भेज कर लोगों को जागरुक कर रहा है और अफसाद में रहने वाले मतलब डिप्रेशन में रहने वाले लोगों से मिलकर उन्हें इस समस्या से निजात दिलाने की प्रयाज भी किया जा रहे है जल्धी इस काम के लिए एक एक्शन प्लान तयार करके उसे लागो किया जाएगा प्रदेश ग्रह मंत्री बाला बच्चन का इस बारे में कहना है कि प्रदेश में एक भी खुद्धूशी होना दुखत है इस रिसर्च के आधार पर सरकार एक्शन प्लान बना रही है आप देखेंगे कि आने वाले समय में ये आक्ड़ा कम हो जाएगा हाला कि हम तो यही आशा करते हैं कि सरकार का ये एक्शन प्लान कारगार साबित हो और प्रदेश में आत्मध्याओ का ये आक्ड़ा कम ही नहीं खत्म हो जाएगा बने रहिए 7i News के साथ नमस्कार